पशिम बंगाल की मुक्कमंत्री मम्ता बेनरजी ने उत्रप्रदेश को लेकर एक ऐसा बायान दिया जिसके बाद यूपी की राजनीती में हल्चल तेज हो गई है त्रडमूल प्रमुक मम्ता बेनरजी ने कॉलकटा के आरजिकर अस्पताल की घटना पर बोलते हुए कहा था कि अगर पशिम बंगाल में आग लगाई गई तो इसका असर उत्रप्रदेश असम पुर्वत बिहार और जार्खन और इसा और दिल्ली में भी पड़ेगा वहीं उनके इस बायान को लेकर अब बीजेपी और समाजवादी पार्टी की भी प्रतिक्रिया सामने आई है उत्रप्रदेश के उपमुक मंतरी ब्रिजेश पाठाग आज आयोध्या पहुँचे उन्होंने हनुमान गड़ी और रामलला का दर्शन किया साती देश और प्रदेश की मंगल कामना की इस दोरान उन्होंने कहा कि प्रभु श्री राम का दर्शन करने की हमेशा लालसा रही है देश और प्रदेश की सुख सम्रद्धी की काम ना की उतर प्रदेश की दस विदान सबसीटों पर होने वाले उपचुनाव की अब तक तारीखों का एलान नहीं हुआ है लेकिन राजनेतिक पार्टियों में हल्चल तेज हो गई है बाज़पने सहयोगियों के बीच सीट बटवारे का पत्ता खोला है फिर भी एंडियों के बीदर सीट बटवारे को लेकर रस्ता कशी तेज हो गई है हर साल की तरह इस साल भी उड़ से रजवी के मौके पर औल इंडिया मुसलिम जमात के राश्टिय अध्यक्ष मौलाना शाह बुदीन रजवी की अगवाई में मुसलिम एजेंडा जारी किया गया अलग-अलग राजियों से आए उल्मा और मुसलिम बुद्धी जीवियों ने मुसल्मानों से जुड़े मुद्धे पर सिविल लाइन सिस्तितिक मारेज हौल में मिटिंग की जिसमें मुसल्मानों को तालीम पर जोर देने के साथ राजनीती से दूरी बनाने की एदायत दी गई नैशनल हेल्थ मिशन के तहते कारेरतिक कॉम्यूनिटी हेल्थ ऑफिसर अपनी मांगो को लेकर राजधानी लखनों के एको गार्डन में अनिशित काली धरने पर बैठ गए प्रदेश भर से आए हजारों सियाचो अपनी वेतन संबंदि डिजिटल एटेंडेंस ट्रांसफर समेत अनिमांगो को लेकर प्रदर्शन कर रहे हैं तो वहीं अब सियाचो के खिलाफ एफ आई आर भी दर्ज कर ली गई है राजी सड़क परिवहन निगम ने एक बारे फिर पुलिस भरती परिक्षा के अभियर्तियों को मुफ्त सफर कराने को लेकर कमर कसली है चोथे और पाचफे चरण की परिक्षा 331 अगस को होगी इसी के मदे नजर एक बार फिर से परिक्षारतियों के लिए रोडवेज बसों में मुफ्त में सफर का मौका मिलेगा परिक्षा की तारीक के एक दिन पहले से लेकर एक दिन बात तक परिक्षारती प्रदेश भर में रोडवेज वसोसे इनिशल के परिक्षा सेंटर तक पहुँच सकेंगे कॉंग्रस नेता सुरेंद्र राजपूत ने परिक्षिम बंगाल में रेप हत्याकान मामले पर बीजेपी पर हमला बोलते हुए कहा कि महिला और न्याय और उसके रेपिस्टो को फांसी मिलनी चाहिए इसे मामले के जो भी दोशी है उन्हें कानून के तहते कठोरतम दंड मिलना चाहिए लेकिन जिस तरीके से भारती जन्ता पार्टी के लोग बंगाल के लोगों को उकसा रहे हैं और अस्तर करने की कोशच कर रहे हैं जो लोगतंद्र को कमजोर बना रहा है लकनों को बहुत जल्दी अंदराश्टी इस तर की शूटिंग रेंज मिलने वाली है इसकी तैयारिया शुरू हो गई है अम उसी में 163 करोण की लागत से इसे बनाये जाएगा शूटिंग रेंज बनने से यहां विश्विस्तरी निशाने बाजी की प्रतियोगिताएं हो सकेंगी प्रदेश के खिलाडी भी यहां प्रेक्टिस कर सकेंगे इस सिलसले में प्रस्ताफ तैयार कर लिया गया है मुखमंद्र योगी आदेतिनाथ ने बड़ा एलान किया है सीम योगी ने कहा है कि अगले दो सालों में एक लाग पदो पर पुलिस भरती की जाएगी CM योगी ने कहा कि हमारी सरकार अगले दो सालों में एक लाख युवाओं को पुलिस में भरती करेगी, इसमें 20 प्रदिशत महिलाएं भी होंगी दिली की तर्च पर बनारस में BART, Bus Rapid Transit की तरह AART यानि की Auto Rapid Transit बनाई जाएगी इसके तहते लहतारा से Can't Roadways तक सड़क किनारे लोहे की बैरिकेटिंग में Auto और E-Rikshah का संचालन होगा इसमें अन्य किसी वाहन को जाने की अनुमती नहीं होगी नया लेन बनाए जाने पर DM PWD, VDA, नगर निगम यादायाद पुलिस ने अपनी सहमती दे दी है